नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और खुशामदीद। Very very welcome to all of you to the session. This is your master teacher Harsh Prem, जो कि आपके सामने है लाइव और एक बहुत ही बेहतरीन और नए टाइप के सेशन के साथ, क्योंकि सेशन है कि गवर्नमेंट के स्कॉलरशिप कौन-कौन से अवेलेबल है बीटेक करने के लिए या बैचलर्स लेवल में, ग्रेजुएशन लेवल में जब कोई बच्चा बैचलर्स करता है, चाहे बीएससी करे, चाहे बीए करे, चाहे बीटेक करे, चाहे एमबीबीएस या फिर बीआर्क करे या फिर बीडीएस करे, कोई भी बैचलर्स करे, तो उन बच्चों के लिए कौन से गवर्नमेंट स्कॉलरशिप अवेलेबल है जो कि बच्चा आसानी से सरकार से ले सकता है। आज इसी बात पे बात करने वाले हैं, ठीक है। बहुत ही मस्त सेशन होने वाला है, छोटा सा सेशन होगा बट पूरा एक एक पार्ट, एक एक सेकंड बहुत ही इंफॉर्मेटिव होगा। शुरुआत से लेकर और आखिरी तक देखिएगा ताकि एक भी स्कॉलरशिप ना छूटे, और जितने स्कॉलरशिप बताऊंगा सब में अप्लाई कर दीजिएगा जहां जहां आप एलिजिबल हो, सो that कि मैक्सिमम चांसेस हो कि आपको स्कॉलरशिप मिल जाए, ठीक है। तो चलिए सेशन को शुरू करते हैं बिना विलंब के। जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे सब्सक्राइब रहिएगा for these type of beautiful videos. चलें शुरू करें, चलो भाई, तो let's get started. If everyone is ready तो जल्दी से वीडियो लाइक कर दो भाई, लेट्स गेट स्टार्टेड। हाँ भाई, अब शुरू करते हैं बीटेक के लिए। अब ये वाला सेशन का पीडीएफ, हालांकि मैंने बहुत दिन से पीडीएफ डाला नहीं है टेलीग्राम पे, बट मैं डाल दूंगा, मैं भूल जा रहा हूं बार बार, अभी मेरे को ध्यान आया कि आपको पढ़ाते पढ़ाते, बट इस सेशन का पीडीएफ आपको इस टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। जो जो लोग टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किए हैं ज्वाइन कर लीजिए, इस टेलीग्राम चैनल पे मैं पीडीएफ डाल दूंगा। मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूं कि मैं टेलीग्राम चैनल पे जैसे ही बच्चों का जेईई का रिजल्ट आएगा, मैं जेईई के रिजल्ट के बाद लाइव जाऊंगा, मैं टेलीग्राम चैनल पे एक लिंक डालूंगा जो कि गूगल लिंक होगा, गूगल मीटिंग का लिंक। उस गूगल मीटिंग के थ्रू मैं बहुत सारे बच्चों से बात करूंगा, one to one, face to face. Sorry, वो गूगल लिंक नहीं होगा, बेसिकली वो वीडियो कॉल का लिंक होगा जहां पे मैं बच्चों से बात करूंगा face to face on video call one to one, और जानने की कोशिश करूंगा कि उनका प्रिपरेशन कैसा रहा। अच्छे नंबर आएंगे तो उनकी इंस्पायरिंग स्टोरी जानेंगे, बुरे नंबर आएंगे तो उनको मैं मोटिवेट करूंगा, गाइड करूंगा कि अब आगे क्या करना चाहिए। ये सेशन का लिंक जो मैं बता रहा हूं, इसका लिंक भी मैं इसी टेलीग्राम चैनल पे डालूंगा। जैसे ही जेईई का रिजल्ट आ जाएगा उसके बाद मैं बच्चों से वन टू वन ऐसे वीडियो कॉल भी करूंगा, ठीक है। तो आप लोग सारे लोग इसको ज्वाइन करके रखिए। चलिए जी शुरू करते हैं, let's get started, moving forward. तो गवर्नमेंट स्कॉलरशिप फॉर बीटेक शुरू करते हैं। तो पहला स्कॉलरशिप जो आपको मिल सकता है, बट उसको बताने के पहले मैं आपको बता दूं, देखो जो सरकारी स्कॉलरशिप्स होते हैं ना, इसमें मोस्टली जो स्कॉलरशिप होते हैं वो आज जो मैं बताऊंगा वो सेंट्रल स्कॉलरशिप होगा। क्या होगा? सेंट्रल, मतलब सेंटर गवर्नमेंट के, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, तो सेंट्रल गवर्नमेंट स्कॉलरशिप, ठीक है।
अब आपको बता दूं, जैसे मैं सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कॉलरशिप बता रहा हूं, ठीक इसी प्रकार से स्टेट गवर्नमेंट की स्कॉलरशिप्स भी होती हैं। हर स्टेट का अपने अपने रूल्स होते हैं। तो इंडिया में इतने सारे स्टेट्स हैं तो इसलिए हर स्टेट का कवर कर पाना मुमकिन नहीं था, तो मैंने सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कॉलरशिप स्कीम्स कवर किया है। अगर कोई ऐसा बच्चा है जिसको जरूरत हो बहुत ज्यादा स्कॉलरशिप की या फिर और जरूरत हो, तो वो बच्चा स्टेट गवर्नमेंट की स्कॉलरशिप्स को देखकर खोज कर ले सकता है। यह है पॉइंट नंबर वन। दूसरा, सरकार ये कहती है कि जब आप एक जगह से स्कॉलरशिप ले लिए हों तो आप दूसरे बार वापस से स्कॉलरशिप लेने के लिए मान्य नहीं होते हैं, और इसको सरकार कहती है कि ये मतलब, अ, फर्जीफिकेशन होगा, फ्रॉड होगा, नहीं करना चाहिए। तो ध्यान रखिएगा कि अगर आप सेंट्रल गवर्नमेंट की किसी भी एक स्कॉलरशिप में एलिजिबल हो गए हैं या कहीं से आपको पैसा मिल रहा है, तो आप किसी दूसरे स्कॉलरशिप स्कीम में मत अप्लाई कीजिएगा। इवन अगर उनको मान लो उन्होंने दे दिया और उनको पता नहीं चला, पर बाद में कभी पता चलेगा तो हो सकता है कि सरकार इसके लिए सख्त रवैया अख्तियार करे। हो सकता है आपसे पेनल्टी लिया जाए, वापस से स्कॉलरशिप का पूरा का पूरा मामला, मतलब पूरा का पूरा पैसा ले लिया जाए। हो सकता है इंटरेस्ट के साथ वापस ले ले वो लोग, या हो सकता है कई सारे एग्जामिनेशंस में आपको बैन कर दें। तो इसलिए इस बात का ध्यान रखिएगा। गवर्नमेंट कहती है अगर आपने किसी भी एक स्कॉलरशिप को अवेल कर लिया है तो आप एक से ज्यादा स्कॉलरशिप नहीं ले सकते हैं। हाँ, इसमें बस अच्छी बात यह है कि सरकार यह कहती है कि आप दूसरी स्कॉलरशिप मुझसे नहीं ले सकते हैं, ऐसा नहीं कि किसी से नहीं ले सकते हैं। तो कई सारे बच्चे ऐसा भी करते हैं कि वो सेंट्रल गवर्नमेंट स्कॉलरशिप या स्टेट गवर्नमेंट स्कॉलरशिप, गवर्नमेंट का एक स्कॉलरशिप ले लिया और उसके बाद वो प्राइवेट स्कॉलरशिप्स के लिए भी आई करते हैं। तो आपको बता दूं, आ, एक प्राइवेट स्कॉलरशिप्स भी बहुत सारे होते हैं। मुझे नहीं पता कि आपको इसके बारे में जानकारी है कि नहीं, और मुझे ये नहीं पता कि आपको इसके बारे में जानकारी चाहिए कि नहीं। अगर चाहिए होगा तो सारे बच्चे प्राइवेट स्कॉलरशिप्स पे एक वीडियो चाहिए ऐसा लिख के कमेंट बॉक्स में कमेंट डाल दीजिएगा, मैं बना दूंगा। बट प्राइवेट स्कॉलरशिप्स भी होते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे धीरूभाई अंबानी स्कॉलरशिप चलता है, तो जियो स्कॉलरशिप, तो भाई रिलायंस बहुत ही बड़ा ग्रुप है, तो रिलायंस ने अपना एक स्कॉलरशिप निकाला है जियो स्कॉलरशिप। ठीक इसी प्रकार से बिरला ग्रुप बहुत ही बड़ा ग्रुप है, तो बिरला स्कॉलरशिप भी होता है। इसी प्रकार से GD Goenka, they are also very one of the richest families, तो जीडी गोयनका स्कॉलरशिप होता है। वैसे ही टाटा की स्कॉलरशिप चलती है जो कि आउट ऑफ इंडिया बच्चे जाना चाहते हैं उनके लिए। टाइम्स ऑफ इंडिया जो ग्रुप है इनका, इसका लीडिंग ग्रुप है बेनेट कोलमैन, तो बेनेट स्कॉलरशिप भी चलती है। तो ऐसे ही बहुत सारे प्राइवेट हाउसेज हैं इंडिया में जिनकी स्कॉलरशिप्स चलती है और उनको हम प्राइवेट स्कॉलरशिप्स कहते हैं। तो बच्चा प्राइवेट स्कॉलरशिप और गवर्नमेंट स्कॉलरशिप साथ में ले सकता है, इसमें कोई रोक टोक नहीं है। तो अगर आपको जरूरत होगी तो आप बता दीजिएगा, मैं प्राइवेट स्कॉलरशिप पे एक वीडियो बना दूंगा, नीचे कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब शुरू करते हैं। देखिए, एक जो बच्चा होता है वो स्कॉलरशिप उसको क्यों नहीं मिलता है, तीन कारण होते हैं। पहला तो लैक ऑफ नॉलेज, बहुत सारे बच्चों को पता ही नहीं होता है कि भैया कहां से लेना है, क्या करना है, they don't know the entire knowledge about it. Lack of guidance, कोई बताता भी नहीं है इसके बारे में कि भैया यहां जाओ, ऐसे कर लो, वैसे कर लो, बिकॉज जनरली लोगों के दिमाग में ये रहता है ना कि सरकारी तो भैया काम बहुत ज्यादा कठिन होगा, दस जगह फाइलें निकालनी होंगी, ये करना होगा, वो करना होगा, कैसे मिलेगा, तो इसलिए नहीं मिलता। और तीसरा, lack of awareness about the scholarship. भाई उस स्कॉलरशिप एक्चुअली में आपको ये भी पता होना चाहिए, जैसे इंडिया में आपको बता दूं, कुछ भी कम तो हजार से ज्यादा स्कॉलरशिप्स चल रहे हैं सरकार की, सिर्फ सरकार की मैं बता रहा हूं, और प्राइवेट में भी हजार से ज्यादा स्कॉलरशिप्स हैं। अब सोचो हजार से ज्यादा स्कॉलरशिप मैं बोल रहा हूं तो ये छोटा मोटा नंबर नहीं होता, लेकिन रियलिटी में कौन से स्कॉलरशिप में तुम एलिजिबल हो कौन से में नहीं, ये पता होना बहुत जरूरी है। तो इसलिए आज eligibility criteria मैं अच्छे से बताऊंगा, ठीक है। चलिए, तो पहला स्कॉलरशिप, अच्छा फॉल्स इंफॉर्मेशन मत भरिएगा and don't apply for more than one scholarship, बता चुका हूं। आ, अब स्कॉलरशिप बेस्ड किस पे किस पे होता है ये आपको समझना है। तो जो स्कॉलरशिप्स होते हैं वो जनरली जो होती हैं या तो डिसेबिलिटी पे होती हैं, क्योंकि बच्चा डिसेबल है तो भैया उसके लिए स्कॉलरशिप्स बनते हैं। हाँ, जेंडर के बेसिस पे, यहां जेंडर के बेसिस पे खास ध्यान दीजिएगा, पुरुषों के लिए स्कॉलरशिप नहीं बना जा, बनाई जाती है जेंडर के बेसिस पे, महिलाओं के लिए बनाई जाती है। तो लड़कियों को आगे पढ़ाने के लिए बहुत सारे स्कॉलरशिप्स बने हुए हैं। तो let me tell you, girls जितनी हैं अगर उनको स्कॉलरशिप की आवश्यकता है तो कोशिश जरूर कीजिएगा, कहीं ना कहीं कैसे ना कैसे स्कॉलरशिप होगा जरूर, ठीक। और खासकर अगर आप अपने फैमिली में इकलौती लड़की है तब तो हर हाल में होगा, ठीक है। कोटा, अब कोटा तो भाई आ, कोटा भी अलग अलग कैटेगरी पे लगता है, जैसे कास्ट पे को, कोटा भैया S C S T P W D या फिर OBC, OBC NCL, this that फलाना ढिमकाना, बहुत सारे कोटा पे रहते हैं। माइनॉरिटी, वो माइनॉरिटी भी इसी में आता है। फिर कैटेगरी, कैटेगरी मतलब इनकम ग्रुप पे भी स्कॉलरशिप मिलते हैं, और प्राइवेट वाले जितने स्कॉलरशिप हैं वो मेजॉरिटी इनकम पे होते हैं, सरकारी में हर एक टाइप में होते हैं। और अब धीरे धीरे देखा गया है जब से ईडब्ल्यूएस की कैटेगरी आई है, है ना, जनरल में ईडब्ल्यूएस, तो जब से ईडब्ल्यूएस की कैटेगरी आई है तो अब सरकार में भी इनकम के बेसिस पे स्कॉलरशिप्स लाना शुरू किया है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, एक्स सर्विसमैन वार्ड, कोई भी ऐसा बच्चा जिसके माता या पिता कोई भी ऐसे जनरली पिता होते हैं जो डिफेंस के किसी भी सर्विस में थे और वो नहीं रहे, ड्यूरिंग ड्यूटी उनका देहांत हो गया, तो उनको एक्स सर्विसमैन वार्ड का बहुत जगह रियायत भी दिया जाता है और बहुत जगह स्कॉलरशिप भी दी जाती है। तो उन बच्चों के लिए आज बहुत जगह प्रोविजंस बनाए गए हैं, मैं उनको बताऊंगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, moving forward, moving forward, nothing for general, ऐसा नहीं है श्रेष्ठ बता रहे हैं, जनरल के लिए भी है, तो मैं ये पहले ही बता दूं यहाँ पे जनरल बच्चों के लिए कुछ नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं है, सोचिएगा भी नहीं है।
चलिए, तो सबसे पहला स्कॉलरशिप जो मैं बता रहा हूं ये है मोमा स्कॉलरशिप। इसको कहते हैं मोमा स्कॉलरशिप। मोमा मतलब मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स, ठीक है। 2023 का स्कॉलरशिप क्या है देखते हैं। तो under the MOMA scholarship scheme students belonging to the minority communities of Muslim, Sikh, Christian, Buddhist, Jain and Zoroastrian can avail. अब ध्यान दीजिए कि भैया हिंदू में तो जितने माइनॉरिटीज होते हैं वो हैं और उनके लिए ऑलरेडी बहुत सारी स्कीम्स चल रहे हैं, बट अलग अलग कम्युनिटीज में जैसे मुस्लिम में, सिख में, क्रिश्चियन में, बुद्धिस्ट, जैन, जोरास्ट्रियन, इनमें भी कुछ कुछ माइनॉरिटीज, बिकॉज हर धर्म में भी कुछ कुछ सब कास्ट होते हैं, तो इनमें भी जो माइनॉरिटीज होती हैं जिनको कि मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स ने रिकॉग्नाइज किया है कि भैया इस धर्म में ये माइनॉरिटी है, उन्हें अगर आइडेंटिफाई किया गया है तो उनके लिए स्कॉलरशिप्स होती हैं। अब ये मैं क्यों बता रहा हूं, क्योंकि मेजोरिटी तो बच्चा बोलेगा सर हम तो भाई हम ना मुस्लिम हैं ना सिख हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो अब ये, ये जो सारे पॉपुलेशन हैं अपने आप में थोड़े माइनॉरिटी में है। जैसे मुस्लिम की संख्या हमारे देश में कम है, सिख की संख्या कम है, क्रिश्चियन की संख्या कम है, तो कम संख्या में भी माइनॉरिटी, मतलब माइनॉरिटी में माइनॉरिटी बहुत ही लिमिटेड नंबर ऑफ पीपल होते हैं जिनको कि भारत सरकार ने आइडेंटिफाई किया है। तो इन जगहों पे स्कॉलरशिप्स लेना आसान होता है इन लोगों के लिए, समझ पा रहे हैं? इसलिए मैं बता रहा हूं। मैं जल्दी से इंफॉर्मेशन बताता हूं, फिर आगे निकलेंगे दूसरे स्कॉलरशिप, बहुत सारे स्कॉलरशिप्स हैं। चलिए, तो प्री मैट्रिक, पोस्ट मैट्रिक और मेरिट कम मींस। तो इस स्कॉलरशिप में, मोमा स्कॉलरशिप में होता क्या है, मैट्रिक के पहले, टेंथ के पहले आपको स्कॉलरशिप मिलता है। जो बच्चा इलेवेंथ से ट्वेल्थ और पीएचडी तक यहाँ पे पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप मिलता है, और merit cum scholarship for professional, मतलब कोई बच्चा बीटेक कर रहा है तो उसको भी मिलता है। तीन टाइप के, तीनों में क्या क्या मिलते हैं जल्दी से देख लेते हैं। तो 30 लाख पीपल को, 30 लाख बच्चों को टेंथ से पहले लेवल में स्कॉलरशिप दिया जाता है, 5 लाख बच्चों को पोस्ट मैट्रिक मतलब इलेवेंथ से लेके पीएचडी में, और 60,000 बच्चों को बीटेक करने के लिए scholarship, merit cum means scholarship दिया जाता है। ठीक, a minimum of 30% of these scholarships are reserved for girl students of each community. तो लड़कियों के लिए मिनिमम 30% यहाँ पे रिजर्व्ड है। बहुत बढ़िया, अच्छी बात है। आगे बढ़ते हैं। Minority studying from class 11 can apply. Students must have secured at least 50% marks in their last qualifying examination. मतलब अगर आप 12वीं में भर रहे हो तो 11वीं में 50 होना चाहिए, अगर आप 11वीं में भर रहे हो तो 10वीं में 50 होना चाहिए, मतलब पिछले वाले एग्जामिनेशन में minimum 50। Family in income must not exceed 2 lakh per annum, 2 lakh per annum से ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो जिसका है वो ध्यान दीजिएगा, नहीं तो बाकी आगे बढ़ते हैं। अब next, must have taken admission in technical. अब इसमें टेक्निकल के लिए, जो टेक्निकल मैंने बोला था ना मींस कम मेरिट स्कॉलरशिप, तो टेक्निकल के लिए आपको टेक्निकल में होना पड़ेगा, secured 50% marks, annual income 2.5 lakh. BTech अगर कोई कर रहा है तो 2.5 लाख का कैपिंग है, फैमिली इनकम 2.5 लाख से कम होनी चाहिए। और अरे कीप क्या हो गया, हाँ भाई एक सेकंड रुक जाओ। तो ये हो गया। नाउ मूविंग फॉरवर्ड, ये, ये पूरा इंफॉर्मेशन है। आगे बढ़ते हैं। तो अब कितना कितना मिलता है, तो दस हजार पर एनम, सॉरी माफी चाहते हैं, एक सेकंड रुक जाओ, होल्ड करो। हाँ भाई, तो दस हजार, एक सेकंड, शांत शांत शांत, रिजल्ट आया, रिजल्ट आ गया? नहीं, नहीं आया अभी तक सर, रिजल्ट नहीं आएगा, आएगा आएगा, चिंता ना करो। हाँ यहां तक आ गया। नाउ मूविंग फॉरवर्ड, अब इसके आगे बढ़ रहे हैं, तो कितना पैसा मिलता है ये भी देखना होगा। तो कितना पैसा मिलता है, तो दस हजार पर एनम इलेवेंथ ट्वेल्थ लेवल पे कुछ और मिलता है, बहुत ज्यादा नहीं है लेकिन हाँ ठीक है, है मैं बता दे रहा हूँ नॉलेज इंफॉर्मेशन के लिए। अंडर ग्रेजुएट पोस्ट ग्रेजुएट बीटेक के लिए टेक्निकल कोर्स, यहाँ पे यूजी पीजी मतलब बीएससी, बीएससी बीए टाइप का, यहाँ पे यूजी पीजी टेक्निकल कोर्सेज के लिए यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड पर एनम मिलता है। और उसके बाद मेंटेनेंस फाइव हंड्रेड पर मंथ और मिलेगा मेंटेनेंस के हिसाब से, और हंड्रेड रुपीज पर मंथ कुछ और भी मिलेगा। तो खैर बहुत ज्यादा नहीं है बट ठीक है, मैंने बता दिया इंफॉर्मेशन के रूप में। आगे बढ़ते हैं, डीआरडीओ स्कॉलरशिप फॉर गर्ल्स, लड़कियां ध्यान दीजिएगा खासकर, डीआरडीओ स्कॉलरशिप अच्छा स्कॉलरशिप है। क्या है इसमें, तो भैया इसमें डीआरडीओ में मिलता है established by research provided by aeronautics research, ठीक है। A total of 30 scholarships are to be offered, out of which 20 are for undergraduate students and remaining 10 are for postgraduate. मतलब अंडरग्रेड के लिए 20, ठीक, लड़कियों को मिलता है, ठीक। वेबसाइट यहां पे है जहां पे सारा इंफॉर्मेशन मिलेगा। अब आगे बढ़ते हैं, कहां कहां मिलेगा, कब मिलेगा। तो कोई भी बच्चा जो चार साल की डिग्री के लिए एनरोल किया है किसी कॉलेज में और वो बच्चा इनमें से कोई ब्रांच ले रहा है, कौन सा, aerospace, aeronautical, space engineering, rocketry, avionics, aircraft engineering. कोई लड़की अगर इन छह में से कोई ब्रांच लेती है किसी कॉलेज में, वो लड़की एलिजिबल है इस स्कॉलरशिप के लिए। अब देखो ये स्कॉलरशिप लड़कियों के लिए, मतलब जो भी लड़की अप्लाई करे मैक्सिमम चांसेस है मिल जाएंगे। क्यों, समझो। पहला तो ये ब्रांचेस बड़े रेयर हैं, जनरली बहुत सारे कॉलेजेस में होते नहीं हैं, जहां होते हैं वहां पे भी लड़कियां स्पेसिफिकली जाके इन ब्रांचेस को लें, ये चांसेस भी बहुत कम है। तो इसीलिए ये नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो यहां अप्लाई करेंगे वही बहुत कम हो जाएंगे, कम हो जाएंगे तो मिलने के चांसेस बढ़ गए, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये बाकी के बेसिक रिक्वायरमेंट्स हैं, इसमें बस ये है candidate should have clear JEE mains, that's it, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगला, और क्या मिलेगा, तो 1.2 लाख रुपीस मिलेगा, बहुत बढ़िया, अच्छी बात है। Next is prime minister scholarship, ये इंपॉर्टेंट है और ये मेजोरिटी बच्चों के लिए वैलिड है, एप्लीकेबल है, प्राइम मिनिस्टर स्कॉलरशिप। अब प्राइम मिनिस्टर स्कॉलरशिप में क्या है, पीएमएसएस इसको कहते हैं, प्राइम मिनिस्टर स्कॉलरशिप स्कीम। देखते हैं, एम्स एट एनकरेजिंग, छोड़ो हटाओ, हाँ ये सीएपीएफ के लिए है, central armed police force and Assam rifles, ये दो कैटेगरीज के और स्टेट पुलिस पर्सनल, इन लोगों के बच्चों के लिए है, कोई भी ऐसा जो यहां काम करता है उनके बच्चों के लिए। अब देखते हैं यहाँ पे कंडीशन क्या है। तो कंडीशन देखो, बीटेक बीई बीआर इनके लिए मिलेगा ये, ये स्कॉलरशिप। अब मूविंग फॉरवर्ड <clears throat> मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है? Class twelfth, diploma, graduation, obtaining at least sixty percent marks for renewal and subsequent years, minimum fifty percent आपको मार्क्स मेंटेन करना है। थर्टी लाख एंड मोर। अब इसमें स्कॉलरशिप क्या है? तो एक्चुअली में इसमें स्कॉलरशिप नहीं है, इसमें यह कहा गया है कि कोई भी बच्चा जो किसी भी डिग्री कोर्स में कहीं पे भी जाना चाहता है और वहां की फीस बहुत ज्यादा है, एग्जाम्पल के तौर पे बिट्स पिलानी, तो बिट्स पिलानी की अगर मान लो फीस है चौबीस लाख, अब चौबीस लाख रुपए का अगर आप लोन लेने जाओगे तो बैंक आपको बोलेगा कि आपको कुछ कोलैटरल रखना होगा, गिरवी रखना होगा, कोई मकान, कोई जमीन, ऐसा कुछ। अब मान लो तुम्हारे पास नहीं है, क्या करोगे? तो बैंक तुमको लोन देगा ही नहीं। तो उस केस में, क्योंकि बैंक में रूल है कि दस लाख रुपए से ऊपर अगर कोई भी बच्चा एजुकेशन लोन लेता है तो बैंक को इसके एवज में कुछ गिरवी रखवाना पड़ेगा। तो इस केस में आप चौबीस लाख रुपए नहीं ले सकते हो बिना कोलैटरल दिए। तो आप इस स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हो और यहां पे आपको collateral free loan amount thirty lakh rupees या इससे ज्यादा का मिल जाएगा बिना कुछ चीज गिरवी रखे। ये इसमें एक अच्छी बात है, समझ गए, क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Scholarship awarded to girls is rupees बाईस सौ पचास per month and boys दो हजार पर मंथ। तो यहाँ लड़के लड़कियों दोनों को ढाई, बाईस सौ पचास और दो हजार रुपए पर मंथ की स्कॉलरशिप मिलते रहती है। अपार्ट फ्रॉम दैट ये भी पॉसिबल है। अब Saksham scholarship scheme, Saksham scholarship scheme क्या है भैया? अच्छा देखो एक बात और बता दूं, हो सकता है बहुत सारे बच्चों को लग रहा हो कि सर ये तो बड़ा बोरिंग सा है, पता नहीं हमारे काम का नहीं है, ऐसा नहीं है वैसा नहीं है। देखो एक बात ध्यान दो, सरकारी स्कॉलरशिप बड़े इंटरेस्टिंग होते भी नहीं है। क्या तुमने सरकारों की, सरकार की स्कीम कहीं पे भी कुछ बहुत इंटरेस्टिंग देखा है? प्राइवेट जितना इंटरेस्टिंग होता है सरकारी उतना इंटरेस्टिंग कहीं नहीं होता है। तो मुद्दा क्या है ना बेटा, इसमें से कुछ खोज के तुमको अपने काम का निकालना होगा। तो मैं पूरे सेशन को बना रहा हूं, जो जो सरकारी स्कॉलरशिप अवेलेबल थे वो ले आया हूं। इसमें से हो सकता है कुछ चीज तुम्हारे काम की हो, तो वो कुछ चीज निकाल लेना, बाकी सेशन छोड़ देना, ठीक है। तो इसलिए बने रहो सेशन में, बिकॉज कुछ ना कुछ तो तुम्हारे काम का होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Saksham scholarship, the scheme is specially meant for students with disabilities. कोई बच्चा जो डिसेबिलिटी वाला है, आ, अब डिसेबिलिटी पे है, M H R D, A I C T scholarship only open for students with disability, level of disability not less than forty percent. Disability का लेवल डॉक्टर बताता है और डॉक्टर सर्टिफिकेट पे लिखता है कि कितने परसेंट डिसेबिलिटी है, तो फोर्टी परसेंट से कम नहीं होनी चाहिए। Annual income should not should be less than eight lakh. तो यहाँ पे कैपिंग काफी ज्यादा हाई दी गई है। आठ लाख से कम का अगर एनुअल इनकम है तो बच्चा एलिजिबल है, और फर्स्ट ईयर में ही वो बच्चा होना चाहिए डिग्री या डिप्लोमा करते हुए, मतलब बीटेक कोई भी टेक्निकल कोर्स के फर्स्ट ईयर में वो अप्लाई कर सकता है। एआईसीटीई रिकॉग्नाइज्ड कॉलेज होना चाहिए, ठीक है। अब क्या मिलेगा देखते हैं। Fifty thousand per annum for every year of study, हर साल आपको पचास हजार रुपए इस स्कॉलरशिप के तहत मिलते जाएंगे। तो ये जो जो बच्चा विथ डिसेबिलिटी है उसके लिए बहुत ही अच्छा सा स्कॉलरशिप है।
आगे बढ़ते हैं। AICTE Pragati scholarship for girls लड़कियों के लिए है। AICTE लिखा हुआ मतलब टेक्निकल कोर्सेज पे है। जरा देखते हैं क्या है। Implemented by scholarship, 5000 scholarships are disbursed every year among the minority नहीं meritorious girls student pursuing technical education. First year में ही आप ले सकती हैं, फर्स्ट ईयर में ही आपको अप्लाई करना है। मस्ट बी फर्स्ट ईयर और second year through lateral entry, ये तो छोड़ दो, AICTE अप्रूव्ड कॉलेज में होना चाहिए। अब देखिए, two girls per family are eligible. अगर आप अपने फैमिली में आप आप और आपकी बहन मैक्सिमम दो ही लोग ले सकते हैं, two girls per family. Annual family आठ लाख और उससे कम होना चाहिए। तो यहाँ पे भी कैपिंग काफी अच्छी लगाई गई है, आठ लाख रुपए है, आठ लाख से नीचे बहुतों का होता है annual income. In case of applicant is married the income is, ये तो छोड़ दो। अब AICTE Pragati scholarship payment of college fees fifty thousand per annum. अच्छा, मेन मैं मुद्दा खोज रहा था, तो पचास हजार एक साल में मिलेगा लड़कियों को, और और तुमने बाकी सारे कंडीशंस देख ही लिए हैं। तो ये फर्स्ट ईयर ऑफ कॉलेज में मिलेगा लड़कियों को। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर बात करते हैं पीएमएसएस, जो पहला वाला जो मैंने बताया था ना, prime minister special scholarship scheme, वो मोमा के, के अंडर में था, मतलब मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स। ये कोई भी बच्चा दे सकता है पीएमएसएस, ये कोई भी। अब यहां पे क्या है, ध्यान रखिएगा, ये जो पीएमएसएस है ये स्पेशली प्रोवाइडेड है जम्मू कश्मीर के लिए, सिर्फ जम्मू कश्मीर वाला बच्चा। तो कोई भी बच्चा जो जम्मू कश्मीर का रेसिडेंट है उसके लिए ये है। जम्मू कश्मीर और शायद इसमें लद्दाख का रीजन भी है, देख लेते हैं एक बार। तो यहां पे किसके लिए मिलेगा, बीए, बीकॉम, बीएससी, बीबीए, बीबीसी, और प्रोफेशनल कोर्सेज में BE, BTech, B pharma, B architecture, hotel management, technology, BSc nursing, और मेडिकल में भी एमबीबीएस, बीडीएस, बीएमएस। तो इनफैक्ट सारे टाइप के कोर्सेज यहाँ कवर्ड हैं जम्मू कश्मीर वाले बच्चों के लिए। इवन लद्दाख का भी बच्चा इसमें इंक्लूडेड है। जेई अब कौन कौन बच्चा दे सकता है? स्टूडेंट्स को qualify for the national level test NEET, JEE, CLAT, ऐसे टेस्ट में अगर आप क्वालिफाइड हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आपको बारहवीं पास करना है जम्मू कश्मीर से, जम्मू कश्मीर बोर्ड से, या फिर CBSE affiliated school located in this region, मतलब आप जम्मू कश्मीर के रेसिडेंट होने जरूरी हैं। Reservation policy will be followed for Jammu Kashmir and Ladakh regions, should have passed ten plus three Ladakh polytechnic for admission of second year registration. Family income आठ लाख से कम होनी चाहिए। Students must be minimum minimum age criteria. अब आप जो भी कॉलेज में जाएंगे वहां पे आपको मिल जाएगा। ये है बस मेन कंडीशन। और जम्मू कश्मीर के रेसिडेंट और आपके फैमिली का सालाना इनकम आठ लाख से कम। कितना मिलेगा पैसा? नंबर ऑफ सीट्स एक लाख पच्चीस हजार रुपए, एकेडमिक फी लिमिट, ठीक है। तो अगर आपके साल की फीस एक लाख पच्चीस हजार रुपए से कम है तो आपको यहाँ पे स्कॉलरशिप मिल जाएगा।
इंजीनियरिंग में। मेडिकल में तीन लाख रुपए सालाना से कम की फीस है तो आपको मिल जाएगा। और जनरल डिग्री बीएससी वगैरह टाइप के तो थर्टी थाउजेंड पर एनम से कम की फीस है तो आपको स्कॉलरशिप मिल जाएगा। ठीक है, टोटल स्कॉलरशिप पांच हजार, ऐसे ऐसे करके डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रीम्स में टोटल सरकार ने पांच हजार स्कॉलरशिप्स निकाली है। क्लियर है यहां तक सबको समझ में आया? चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो बस दैट्स इट। सेशन छोटा था, वैसे मुझे ऐसा लग रहा है इस सेशन को बनाने के बाद कि थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन कम रह गया, शायद इसका पार्ट टू भी आना चाहिए, तो मैं कोशिश करूंगा इसका पार्ट टू लाने की, और आप लोग भी नीचे कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा पार्ट टू की रिक्वायरमेंट के लिए, और मैं खुद से थोड़ा सा और रिसर्च करके इसका पार्ट टू लेकर आऊँगा जहाँ पे और बढ़िया बेहतरीन इन्फॉर्मेशन आपके लिए आएंगे। ठीक है, इस वीडियो को अपने दोस्तों तक पहुंचा दीजिएगा जिनकी ज़रूरत हो। आप लोगों के लिए एक प्राइवेट स्कॉलरशिप का वीडियो मैं ज़रूर लेकर आऊँगा, नीचे कमेंट भी कर दीजिएगा ज़रूरत है कि नहीं है, तो मैं एक प्राइवेट स्कॉलरशिप पे एक वीडियो बना दूंगा। ठीक है, ये वीडियो यहीं तक था, उम्मीद करते हैं कि पसंद आया होगा। कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा सेशन कैसा लगा। मुलाकात करते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए take care, bye bye, good night.